हेलो दोस्तों, तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IDFC के मल्टी कैप फंड NFO के बारे में। NFO यानी कि IDFC multi cap new fund offer के बारे में। देखिए, जो NFO लॉन्च हुआ है ये 12 नवंबर को लॉन्च हुआ है और जो इसकी लास्ट डेट है ये है 26 नवंबर। तो आज इस वीडियो में हम इस NFO का रिव्यू करेंगे और देखेंगे कि आपको इस NFO में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो चलिए वीडियो में हम डिटेल में समझते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं Bluekais Finance. तो आइए सबसे पहले हम ये समझते हैं कि जो ये मल्टी कैप फंड्स होते हैं वो क्या होते हैं। तो जैसे कि अगर हम पिछले एक साल पहले की बात करें, एक साल पहले सेबी ने एक नया रूल लाया था कि जो पहले ये मल्टी कैप फंड्स होते थे तो वहाँ पर क्या होता था कि जो ये लार्ज कैप फंड्स हैं इनको ज़्यादा प्रेफर किया जाता था। तो इसी चक्कर में जो पहले के मल्टी कैप फंड्स थे उनको जो है कन्वर्ट करके आज के समय में हम फ्लेक्सी कैप फंड्स के नाम से जानते हैं। तो वो जो पहले मल्टी कैप फंड्स थे आज वो फ्लेक्सी कैप फंड्स हो गए हैं। तो इसीलिए फिर कुछ नए फंड्स आए, सेबी ने नए फंड्स का रेगुलेटरी लाया। तो वहाँ पर क्या है, मल्टी कैप फंड्स के अंदर कुछ रूल्स लेके आए। अब मल्टी कैप फंड्स में क्या होता है कि स्मॉल कैप, mid कैप और जो लार्ज कैप, यहाँ पर क्या है आपको मिनिमम 25-25% का एलोकेशन चाहिए और बाकी जो 25% बचता है वहाँ पर जो फंड मैनेजर्स होते हैं वो कहीं भी एलोकेट कर सकते हैं। तो अगर हम इस स्कीम की बात करें, इस NFO की बात करें, तो यहाँ पर क्या है कि जो स्मॉल कैप का एलोकेशन होगा वो 25 से 30% का रहने वाला है और जो mid कैप का एलोकेशन होगा वो 25 से 35% के बीच में होने वाला है। और अगर हम लार्ज कैप की बात करें तो लार्ज कैप का जो एलोकेशन होगा वो 25 से 30% का रहने वाला है। और ये जो फंड है मल्टी कैप फंड्स, इसमें 10% का इंटरनेशनल फंड्स में भी एलोकेशन हो सकता है। तो आइए अभी हम ये बात करते हैं कि आपको इस फंड में इन्वेस्टमेंट क्यों करना चाहिए। देखिए, सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि यहाँ पर अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है कि मिनिमम स्मॉल मिनिमम 25%, स्मॉल कैप 25%, mid cap 25%, large cap. तो मतलब ये मल्टी कैप फंड्स बनता है तो यहाँ पर क्या है कि आपका जो डाइवर्सिफिकेशन होता है वो डाइवर्सिफिकेशन बहुत अच्छी तरह से होता है, सारे कैटेगरी के फंड्स में होता है। तो देखिए, अगर हम ब्रॉडर मार्केट की बात करते हैं तो ऐसा जरूरी नहीं है कि सारे फंड्स, चाहे small cap, large cap, mid cap, सारे फंड्स एक साथ ही परफॉर्म कर पाएँ। अगर हम 2018-2019 की बात करें तो वहां पर क्या है कि लार्ज कैप जो है आउट परफॉर्म किया था, और अगर हम अभी की बात करें तो स्मॉल कैप और mid कैप यहाँ पर आउट परफॉर्म कर रहा है लार्ज कैप को। तो ऐसे में क्या है, अगर आप एक मल्टी कैप फंड्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहाँ पर क्या है कि आपको बार बार फंड्स को चूज करने की जरूरत नहीं होगी और आपको बार बार फंड्स को चेंज करने की भी जरूरत नहीं होगी। तो यहाँ पर क्या है कि मल्टी कैप फंड्स में आपको लार्ज कैप का भी एलोकेशन मिलता है, स्मॉल कैप का भी, mid कैप का भी, और अगर इंटरनेशनल फंड्स में भी इन्वेस्टमेंट करेंगे तो दस परसेंट का वहाँ पर भी आपको एलोकेशन मिल सकता है। और जो इस फंड के फंड मैनेजर हैं उन्होंने भी ये साफ साफ बोला है कि वो किसी भी फंड में अंडरवेट भी नहीं रहेंगे और यहाँ पर वो अग्रेसिव भी नहीं होंगे, यानी ओवरवेट भी नहीं होने वाले। मतलब कि सब जगह जो भी सारे सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट होगा वो पूरी तरह से डाइवर्सिफाई होगा और कहीं पर भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट एक साथ नहीं करने वाले। अगर हम IDFC multi cap funds के पोर्टफोलियो की बात करें तो यहाँ पर आपको वैल्यू स्टॉक्स भी मिलेंगे और यहाँ पर आपको ग्रोथ स्टॉक्स भी मिलेंगे, मतलब यहाँ पर आपको दोनों का मिक्स मिलने वाला है। तो देखिए, अगर आप इस फंड में इन्वेस्टमेंट करने जाते हैं तो यहाँ पर आपको एक पॉइंट और ध्यान देना होगा कि देखिए, मान लेते हैं कि यहाँ पर आपका जो डाइवर्सिफिकेशन होगा वो स्मॉल कैप, mid कैप और लार्ज कैप तीनों में होगा। लेकिन क्या होता है कि जैसे कभी-कभी मार्केट कुछ डाउन होता है, डाउन होने का मतलब ये है कि जैसे जब मार्केट डाउन होता है तो जो लार्ज कैप होते हैं वो सबसे धीरे जो है मार्केट में गिरते हैं और सबसे तेज़ी से गिरते हैं स्मॉल कैप और उसके बाद फिर mid कैप। तो अगर स्मॉल कैप और mid कैप का एलोकेशन ज़्यादा होगा तो वहाँ पर क्या है कि जब मार्केट बूम में होगा तो वहाँ पर आपको प्रॉफिट तो अच्छा होगा, लेकिन अगर कभी भी मार्केट बहुत तेज़ी से गिरा, जैसे कोविड के पेंडेमिक में मार्केट बहुत तेज़ी से नीचे आया था, तो उस समय आपने देखा होगा कि जो स्मॉल कैप और mid कैप होंगे वो करीब 70 से 80% तक भी डाउन हो गए थे। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान जरूर रखना होगा कि जो स्मॉल कैप mid कैप होते हैं वो बहुत तेज़ी से गिरते हैं अगर ऐसे मार्केट में तेज़ी से गिरावट आती है। तो अगर आप इस फंड में इन्वेस्टमेंट करने जाते हैं तो मेरा तो ये ओपिनियन होगा कि देखिए यहाँ पर आप एक दो साल पाँच साल के लिए बिल्कुल इन्वेस्टमेंट ना करें, क्योंकि स्मॉल कैप और mid कैप का जो परफॉर्मेंस रहता है वो 7 से 8 साल 10 साल के बीच में वो काफ़ी अच्छा माना जाता है। तो आज इस वीडियो में हमने बात किया IDFC के मल्टी कैप फंड्स के NFO के बारे में। तो अगर मैं अभी अपना ओपिनियन शेयर करूं आपके साथ तो यहाँ पर ये है कि देखिए ये जो मल्टी कैप फंड आ रहा है और भी मल्टी कैप फंड्स हैं दूसरे म्यूचुअल फंड्स के, तो आप वहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर ये इस जो मल्टी कैप फंड्स का जो NFO आया है, अगर यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप थोड़ा वेट कर सकते हैं, इसको थोड़ा लिस्ट होने दीजिए, एक दो साल का इसका परफॉर्मेंस देखते हैं, उसके बाद फिर इस फंड्स में जो मल्टी कैप फंड्स IDFC का, यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। देखिए मल्टी कैप फंड्स बहुत अच्छा फंड्स होता है। आप यहाँ पर अगर डाइवर्सिफिकेशन चाहते हैं तो आप यहाँ पर सिंपली एक फंड्स में चूज करके भी अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो देखिए आप वेट करिए कि जो ये NFO आ रहा है ये कैसा परफॉर्म करेगा और जो उसका 10% का एलोकेशन इंटरनेशनल फंड्स में होगा या नहीं होगा, तो ये सब जब लिस्ट होगा तब फिर यहाँ पर आपको पता चलेगा। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही म्यूचुअल फंड रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियोज़ में।